तो हम टॉपिक्स में मूव करते आ रहे हैं। हम प्रीवियस टॉपिक डिफरेंट हमने लाइंस की मेजरमेंट्स देखी, डिस्टेंसेस देखे, एरियाज़ देखे। तो क्योंकि अभी हम डायमेंशन मेन्यू के अंदर मौजूद हैं कैड के, तो उसी के साथ एसोसिएटेड हमारे पास बड़ी इंपॉर्टेंट तीन एस्पेक्ट्स होते हैं किसी भी दो लाइंस के दरमियान एंगल। अक्सर हम बेशतर हम लाइंस लगा देते हैं स्क्रीन के ऊपर, और अगर हम चाहें कि in between these two lines कितने का एंगल लगा हुआ है, पचास का है, पैंतीस का है, या हमने कोई आर्क लगा ली है, हम उसका एंगल फाइंड आउट करना चाह रहे हैं, तो हम उसका मेथड देख लेते हैं। फिर हमारे पास बड़ा ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है to find out the radius of circles of arc, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये हमें काम भी आते हैं। इवन आर्क का तो रेडियस जब हम डोर्स बना रहे होंगे उस वक्त भी हम इसको कंसीडर करेंगे, या इवन आपको आगे जाके अगर आ, कहीं पे भी ज़रूरत होती है इसको रेडियस फाइंड आउट करने की, and then the diameter as well. और we knew the relation between, हमें पता है क्या है ताल्लुक जो है हमारा Diameter और रेडियस के दरमियान। हमेशा जो हमारा रेडियस Diameter होता है वो हमेशा रेडियस का डबल होता है। हमने पहले भी बात की थी कि Diameter एक्चुअली हमारा जो अगर सर्कल की बात कर रहे हैं तो सर्कल के जो दो हमारे किनारे हैं उनके दरमियान का जो ताल जो फासला है वो हमारा Diameter है, और सर, सर्कल का जो सेंटर है उसका किसी भी पॉइंट से जो डिस्टेंस है वो हमारा रेडियस है। तो हम बढ़ते हैं कैड की तरफ और डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स को ड्रा करके हम इनको वहाँ मेजर करना देखते हैं। तो ये हमारे पास प्रीवियस ड्राइंग जहाँ पे हमने कंप्लीट की है वो मौजूद है। हम इसको यहाँ से फ़िलहाल जो है वो डिलीट कर, कर देते हैं ताकि आगे हमारे लिए जो है वो काम में आसानी आ जाए। सो प्रेस डिलीट बटन, यहाँ से डिलीट हो गई। अब हम फाइंड आउट करने जा रहे हैं कि किस तरह, आल्दो हमने ऑलरेडी रेडियस ऑफ सर्कल भी देखा था, हम क्विकली दोबारा उसे रिपीट कर लेते हैं। साथ हम एंगल स्टार्ट हम एंगल एंगल से कर लेते हैं। फ़र्ज़ करें ये हमारे पास एक लाइन है और ये हमने आर्थो को ऑफ कर लेके ये हमने एक लाइन लगा ली है। अब the assignment and the question is कि इन लाइंस का जो दरमियान एंगल कितना है, ये एक मेथड है। इसी आस्पेक्ट में हम एक आर्क लगा लेते हैं और फ़र्ज़ करें हमने इसका अगर फाइंड करना हो एंगल, ये भी हमारे पास एक असाइनमेंट है। और हम कुछ और ऑब्जेक्ट भी अभी ड्रा कर लेते हैं। मेनली अभी हमने आ, दो जो हैं वो लाइंस लगा ली हैं और एक आर्क लगाई है और इनके हम एंगल्स को फाइंड करने का की ट्राई करते हैं। तो यहाँ हमारे पास जो ऑप्शंस हैं डायमेंशन में, यहाँ पे एंगुलर, ये अगर आप नोट करें और ये बता भी यही रहा है, ये दो लाइंस नजर लगी हुई हैं और इसके दरमियान को जो है वो वो एंगल शो कर रहा है। अब ये लीनियर नहीं है, एंगुलर है। लीनियर हमने देखा जो हमने मालूम भी किया, कोई एक डायमेंशन है उसके नीचे linear, linear is a straight line between two segments के ये एक है और ये दो इसके दरमियान वाला डिस्टेंस। अब हमने जो है वो दो लाइंस अगर इस तरह की लगी हुई हैं जो कर्व में हैं कहीं, उसके दरमियान के जो है वो एंगल को फाइंड आउट करना है। सो, यहाँ पे जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो वो हमें यहाँ पे बता रहा है कि आप सिलेक्ट करें। हम पहली लाइन सेलेक्ट कर लेते हैं, दूसरी सेलेक्ट कर लेते हैं। तो ये अगर आप नोट करें तो जैसे ही मैंने दूसरी लाइन सेलेक्ट की तो ख़ुद ब खुद 41 डिग्री का एंगल जो है वो इनके दरमियान शो कर रहा है। तो दिस इज़ हाउ अगेन मैं एक एक और लाइन लगा लेता हूँ ताकि हमारे लिए आसानी हो जाए। ये एक और हम लाइन लगा लेते हैं। अब हम इसके दरमियान का एंगल फाइंड आउट करने का the method is to go to dimension tool and then angular. अब ये मैसेज जो है वो आपको बता रहा है कि सिलेक्ट आर्क सर्कल लाइन, आप तो हम वन एंड जैसे ही हम टू सेलेक्ट करते हैं सो एग्जैक्टली ये हंड्रेड का हमने एंगल के ऊपर एक हमारी जो है ये इस टाइम लाइन जो है वो लगी हुई है। अब हम आर्क की तरफ आ जाते हैं कि अगर हमने इस आर्क का फाइंड आउट करना हो तो हमारे पास क्या मेथड्स हैं। फ़र्ज़ करें हम और एक और आर्क हम लगा लेते हैं, वो भी एग्जैक्टली हम थ्री पॉइंट आर्क लगाते हैं, पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट और तीसरा पॉइंट। ये बड़ी कॉमन टाइप मैंने दोनों आर्क लगाई हैं। अब इसका फाइंड आउट करने के मेथड क्या है, again will go to dimension angular और यहाँ पे हम क्लिक करें तो ये अगर आप नोट करें तो 158 डिग्री एंगल है और डायमेंशन क्योंकि ऑलरेडी हमने स्टाइल से यूनिट्स इसकी टेक्स्ट हाइट काफ़ी बढ़ाई हुई है तो वो काफ़ी डोमिनेंट स्क्रीन के ऊपर ये जहाँ पे मेरा अभी कर्सर मूव कर रहा है ये वाला एंगल है या ये वाला है या इवन दिस हंड्रेड इवन, तो ये आप नोट करें तो these are right now dominant angles, तो ये हमारे पास मौजूद हैं। अब लास्ट में हमारे पास एक और जो हमने एक डिफरेंट शेप की बनाई है, तो dimension style and then angular, so ये वन फिफ्टी सेवन, सो ये हमारे पास ऑप्शंस थे। दिस इज़ हाउ, और ये हम इस तरीक़ा से अगर हमने आगे जाके मूव करने होंगे एंगल्स को फाइंड आउट करेंगे। अब हम जिस तरह के पहले भी हमने किया था क्विकली फॉर एग्ज़ाम्पल एक सर्कल या एक आर्क हम लगा लेते हैं और अगर हमने इसका फाइंड आउट करना हो radius diameter, so let's see के हम डायमेंशन स्टाइल में जाकर और रेडियस फाइंड आउट करें। सिंपल वही चीज़, ये हमारे पास सिलेक्ट एन आर्क और सर्कल, फॉर एग्जांपल ये हमारी आर्क है तो ये जो है इसका इस टाइम रेडियस आ रहा है that is two feet and four inches. बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है ये डिफरेंट जगहों के ऊपर, पर्टिकुलरली हमने पहले भी बात की थी जब हम राउंड अबाउट्स बना रहे होते हैं या इस तरह का कोई कर्व कर्व बना रहे होते हैं, और अक्सर ये जो आप अपने कोई राउंड अबाउट्स देखे होंगे, आप गाड़ी मूव कर रहे होते हैं अचानक रोड के दरमियान एक सर्कुलर राउंड अबाउट आता है, यहाँ पे इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल फिलेट के अंदर होता है। हम जब इसको सर्कल बना रहे होते हैं वहाँ पे इस्तेमाल होता है। तो ये हमारे पास रेडियस, यहीं पैरेलल जो है वो हमारे पास there is command of diameter, diameter का भी सेम। अब अगर आप नोट करें तो रेडियस और Diameter, क्योंकि हमने अभी जो प्रिसीजन थी वो ज़ीरो ज़ीरो कर दी थी, अगर हम प्रिसाइज और करते तो ये two feet four point five inches शायद होता, तो ये तभी उसका डबल है। इसको हम जब सर्कल का करेंगे so it will be cleared from from here के हम यहाँ पे will will go to this radius first, तो ये हमारे पास इसका रेडियस है एंड देन हम यहाँ पे डायमेंशन स्टाइल से जो है वो इसका मालूम कर लेते हैं Diameter. सो ये हमारे पास Diameter है, radius is one and diameter is two. तो इस तरह हमारे पास कोई किसी तरह की कॉम्प्लेक्स शेप भी अगर मौजूद हो तो हम डिफरेंट लाइंस के एंगल्स मालूम कर सकते हैं, उनके डायमीटर्स मालूम कर सकते हैं, और बाज़ औक़ात ये ज़रूरी भी होता है ड्राइंग के अंदर हमने शो भी करना होता है। तो इस तरह यहाँ पे हम इस टॉपिक को कंक्लूड करते हैं। तो इस टॉपिक के अंदर हमने मेजरमेंट्स देखी हैं, पहले हमने इंपॉर्टेंस भी बयान कर दी, कहाँ कहाँ इस्तेमाल हो सकता है इनका। पर्टिकुलरली एंगुलर लाइंस जब लगाते हैं तो how can we find angles कैसे मालूम कर सकते हैं। फिर हमने रेडियस और डायमीटर्स देखे और देखा कि रेडियस और Diameter का आपस में रिलेशन क्या है। और जैसे ही हमने कमांड एग्जीक्यूट की जाकर AutoCAD के अंदर, तो एक बड़ा क्लैरिटी के साथ हमें नज़र आ रहा था कि कौन से एंगल्स पे कितने एंगल्स की लाइन, इनके दरमियान का एंगल्स क्या है, एंगल क्या है और इसका रेडियस और Diameter क्या है।